नमस्कार, आज एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। क्वेश्चन है structure of an egg is oval but why? अंडे का आकार अंडाकार क्यों होता है? अंडे का आकार ट्रायंगल क्यों नहीं होता है? रेक्टेंगल क्यों नहीं होता है? स्क्वायर क्यों नहीं होता है? क्यूबॉइड क्यों नहीं होता है? ये रॉड शेप का क्यों नहीं होता है? ये अंडाकार ही क्यों होता है? oval in shape ही क्यों होता है? मुर्गी के अंडे के आकार के बारे में डिस्कस करने से पहले आपको जानकारी होनी चाहिए मुर्गी का रिप्रोडक्शन सिस्टम के बारे में। ये रहा मुर्गी का रिप्रोडक्शन सिस्टम। ओके, ये रहा ओवरी, ओवरी से अंडा निकलेगा, ओविडक्ट के थ्रू से आगे बढ़ेगा, उसके बाद एक छोटा सा ओपनिंग होता है जिसका नाम है क्लोआका, क्लोआका के थ्रू से वो बाहर निकल जाएगा, राइट। तो यहाँ पे जो क्लोआका आप देख रहे हो, क्लोआका बहुत अमेजिंग होल है। इसके थ्रू से अंडे भी निकलेगा, मतलब यहाँ पे रिप्रोडक्टिव सिस्टम का प्रोडक्ट भी निकलेगा, एक्सक्रीटरी सिस्टम का प्रोडक्ट भी निकलेगा, उसके बाद डाइजेस्टिव सिस्टम का प्रोडक्ट भी इधर से ही निकलेगा। इसका मतलब ये 3 in 1 है। ओके, तो इतना पर्सन को मैं थोड़ा अच्छे से समझाने के लिए काट के अलग कर देता हूँ। ओके, इधर रहा ओवरी, ओवरी से अंडे निकलेगा, उसके बाद ये ओविडक्ट के थ्रू से आगे बढ़ के क्लोआका के थ्रू से ये बाहर निकल जाएगा, राइट। क्लोआका जिसको हम वजाइना भी कह सकते हैं, राइट। ये मुर्गी के ओवरी के अंदर छोटा छोटा सा पैकेज होता है जिसको हम फॉलिकल कहते हैं। फॉलिकल के अंदर ओव्यूल होता है, फॉलिकल को तोड़ के ओव्यूल बाहर निकल के आ जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ जो आता है वो फुली मैच्योर्ड एग नहीं होता है। सबसे पहले तो अंडा का योक बनता है, जो येलो वाला हिस्सा बनता है, ठीक है ना। जब आगे आगे बढ़ता है तो यहाँ पे कलाजा बनता है, उसके बाद आगे बढ़ते वक्त यहाँ पे एग वाइट बनता है जिसको अल्बुमिन कहते हैं, और एग वाइट के बाद धीरे धीरे ऊपर हार्ड कवरिंग बनना शुरू हो जाता है जो कि कैल्शियम कार्बोनेट से बना हुआ होता है, जिसको हम अंडे का छिलका कहते हैं। वो एकदम सॉफ्ट होता है, लेकिन ज्यों ज्यों आगे बढ़ेगा त्यों त्यों इसका एक सेल हार्ड होता जाएगा, हार्ड होता जाएगा, और जब बाहर निकल जाएगा तो उसी टाइम उसका हार्ड सेल एकदम फुल्ली कंप्लीटली हार्ड हुआ होता है, राइट। तो सवाल ये उठता है कि अंडे का आकार ऐसे अंडाकार क्यों हुआ? तो आपको जानकारी होनी चाहिए कि ये जो ओविडक्ट है, ये जो ट्यूब है, ये स्मूथ मसल से बना हुआ आता है। स्मूथ मसल क्या होते हैं ना, बहुत स्मार्ट होते हैं। अंडे को आगे की ओर बढ़ाने के लिए स्मूथ मसल क्या होगा, स्मूथ मसल अपने आप को कंट्रैक्ट कर देगा, ठीक है ना। कंट्रैक्ट करने के बाद थोड़ा सा पुश करेगा, मतलब धकेल लेगा, जिसके वजह से ये अंडे आगे की ओर जाएगा। फिर से क्या करेगा, वो बीच में कंट्रैक्ट हो जाएगा, उसके बाद थोड़ा सा पुश करेगा, तो ये धीरे से आगे जाएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि कंट्रैक्ट होने के बाद जो पुश कर रहे हैं तो ये वाला पर्सन थोड़ा ब्रॉड हो जाएगा, ठीक है ना। और ये जो ट्यूब है, हमारे जो ओविडक्ट वाला ट्यूब है, ये नैरो होता है, बहुत पतले होता है। तो पतले वाला हिस्सा में जो पुशिंग होता है, मतलब इधर से जो पुश किया जाता है, तो ये वाला हिस्सा थोड़ा सा पॉइंटेड शेप हो जाता है, और इधर कंट्रैक्ट होकर जब धकेलेगा तो ये वाला हिस्सा ब्रॉड हो जाता है, जिसके चलते ये अंडे ऐसे oval in shape हो जाता है, मतलब एक तरफ थोड़ा सा चौड़ा, एक तरफ थोड़ा सा पॉइंटेड शेप नजर आता है।